दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दे क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला प्रेल दोस्तो स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल में आज मैं आपके लिए कुछ अलग ही टाइप का बिजनिस आइडिया लेकर आया हूँ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताओंगा बियो पीपी टेप जिसे की सेलो टेप भी कहा जाता है उसे बनाने के विजनिस के वाले में और इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताओंगा कि इस बिजनिस के लिए आपको मेशीन और और मटेल कहां से मिलेगा और इस बि के टिप्स के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों सेलोटेपिक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके बारे में हर कोई जानता है क्योंकि हम सब बारे में कभी ना कभी इस प्रोडक्ट का इस्तमाल किया ही होता है इसका अधिकतर प्रयोग पैकेजिंग इंडेस्ट्री बिजली के कामों और कोडियर वालों के दौरा बहुत जयारा किया जाता है Sello Tap की market में demand काफी अच्छी होती है इसलिए अगर कोई Sello Tap का business करना चाता हो तो इस business में अच्छा खासा पैसा कमा सकता है इस business को start करने के लिए आपको कम से कम 200 square feet की जगा लग जाती है और इस business को आप single face के connection से भी start कर सकते हैं इनी बातों के कारेंट से यह बिजनस आप अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं इस बिजनस में आपको बहुत कम इन्वेस्टमेंट लगता है इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए आपका 3-4 लाख रुपे का इन्वेस्टमेंट हो जाता है इस बिजनस में आपको सक्सेस पाने के लिए इन चीजों को टारगेट करना होगा जैसे कि स्कूल्स, हार्डवेर शॉप्स, स्टेशनरी शॉप्स आदि रॉब मटियल्स की बात करें तो इस बिजनस में रॉब मटियल्स आपको तीन लगते हैं जैसे कि P.O.P.P. टेप का जंबो रोल, दूसरा लगता है पिपर कोल जिस पे टेप कोल पेटा जाता है और तीसरा लगता है अडहसर जिसे की गम भी कहा जाता है तो दोस्तो ये थी बात रॉब मटियल्स के बारे में तो चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं मशीन्स के बारे में दोस्तो मशीन्स की बात करें तो वैसे तो इस बिजनस में काफी टैप्स की मशीन भी आती है दोस्तो मैं आपको आज इस वीडियो में मिनी B.O.P.P. टेप मशीन्स के बारे में बताऊंगा इस business में आपको दो machines की जुरुरत हो सकती है पहली है core cutting machine जिस पे BOPP tape का नीचे लगने वाले गत्ते को cutting किया जाता है और दूसरी होती है BOPP tape slitting machine जिस पर tape के बड़े roll से उसे छोटे roll में cutting किया जाता है यह दोनों machines के अगर dates और details के बारे में अगर आपको जानकारी लेनी है तो आपको screen पे दिये गए numbers पर contact करना होगा और उन से बात करकर अगर आप business शुरू करना चाहते हैं तो और details और जानकारी ले सकते हैं और इस machines को buy भी उनी से ही कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो अब इस tape को बनाने की बात भी कर लेते हैं सबसे पहले वी ओ पी पी टूरोल को cutting machine में लगा दिया जाता है उसके बाद coated roll को slitting machine से शोटे parts में cutting किया जाता है इन दोनों machineों से आपका tape manufacturing का business शुरू हो सकता है सबसे पहले tape के नीचे रगने वाले core जिसे की जो की cardboard का बना होता है उसे core cutting machine में लगा दिया जाता है और उसे cutting करने के बाद उसे slitting machine में लगाया जाता है जिस पर tape के jumbo roll से slitting करके छोटे छोटे rolls में convert किया जाता है जैसे कि आप इस video में देखी सकते हैं तो दोस्तो अगर मैं बात करूं automatic machines के बारे में तो इस automatic machines में आप जो cello tape होता है उसे बहुत असारी से बना सकते हैं automatic machines में ये अपने आप roll cutting हो जाता है और tape बन जाता है तो चलिए अगर हम बात करते हैं आप marketing की तो marketing में आपको marketing करने के लिए आपको profit अच्छा खासा कमाना पड़ सकता है आप अपने business को इंडिया मार्ट पर भी register करवा सकते हैं वहां marketing कर सकते हैं आप online selling भी कर सकते हैं या अपने आसपास की market में wholesaler से contact करके उन्हें भी सीधा माल उठवा सकते हैं अगर आप ये business शुरू करना चाहते हो तो आप इस business की अच्छी खासी market भी search कर सकते हैं और इस business को start करना हो तो इस जानकारी और जानकारी लेने के लिए आप नीचे दियेगे numbers पर भी contact कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कर लेजी तो ये थी आज की वीडियो बियो पीपी टेप क्यों बनाने के बारे में तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छ करना चाहते हैं तो मशीन के मैनुफैक्ट्टर के नंबर दिये गए हैं आप उन से कंटेक्ट करकर मशीन खरीद कर आज ही यह विजियों शुरूब कर सकते हैं तो दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में अब तक के लिए धन्यवाद